बदलते वक्त के साथ बढ़ती मश्रूफियत के कारण आपके और कहानियों के बीच में जो फासले आ गए हैं, उन्हें कम करने हिंदी साही तिसभा लेकर आई है किस्सा गोई इस श्रंखला में हम आपको रूबरू कराएंगे बहुत सी नई, पुरानी, जानी, अंजानी तमाम भाशाओं की कहानियों से तो आईए, हम आपको सुनाते हैं इस कड़ी की पहली कहानी मूल रूप से रूसी भाशा में लिखी गई, लियो टॉल्स्टोई की कहानी पराधारित, आखिर कितनी जमीन भाई, पैसा हो तो क्या कुछ नहीं हो सकता, वीर ने गिलाश में शराब भरते हुए कहा वीर बिखान में पला बड़ा था, मगर जीविका की तलाश में सैकड़ों मील दूर भिंड में जीवन व्यतीत कर रहा था हालांकि पुष्टैनी जमीन की देखरेक को हर साल बिखान का एक चक्कर लगा लेता था नहीं, मैं अब भी नहीं पीता मनोज ने वीर को उसके गिलास में शराब डालने से रोका तुम बदल गए हो, महंगी घड़ी, सूट बूट मनोज और वीर बच्पन के साथ ही थे, लगू किसान घरों से आते थे गाहों में न ज़्यादा नोकरियां थी, न सुक सुविदाएं अतेवीर ने बहतर जीवन शहली की तलाश में भिंट को प्रवास किया मनोज बिगान में ही जीवन व्यतीत कर रहा था उभरता शहर है भिंट, कार खाने स्थापित होने लगे हैं अभी जमीन उतनी महंगी नहीं है, मगर कुछ सालों में कई गुने भाव होंगे अभी अच्छी खासी जमीन खरीड लो, कल को ऐशो आराम की जिंदगी होगी मैं कहता हूँ, तुम भी चलो मेरे साथ मैंने खुद ऐसे ही किया है जब गया था, नौकरी कर कुछ थोड़ा बहुत कमाता खाता था पर देखो किस्मत का केल, आज देर सोबीगा जमीन है नौकर चाकर है, साख है मैं तो कहता हूँ चलो, वीर ने मनोज को बेहतर जीवन की सलाह दी यहां ही क्या कमी है, खाना परियाप्त है अपनी जमीन भी है, तो जीवी का चल रही है अपने लोग है, मापिताजी है और भाई, बिस्तर अधिक मुलाइम हो भी गया तो क्या नीन तो मुझे यहां भी अच्छी ही आती है मनोज ने अपने जीवन पर संतुष्टी जताई यह अधूरी बाते हैं दोस्त, हर चीज का फर्क है यहां रोटी सबजी है खाने को वहा शलाद फल फूल होते हैं ऐसे ऐसे विलाइती फल आते हैं मंडी में यहां तो दूर दूर तक न बिकते होंगे यहां हिचकते हो हकीम के पास जाने से जाने कब कोई बिमारी की चपेट में आ जाए कितने लोग मरते हैं, तुम तो इन बातों से अवगत हो चोचले पालने की सला नहीं देता हूँ मैं मगर मूल जीवन शैली, जहां तक बहतर की जाये, उतना बड़ी है वीर ने कहा मगर अपनी जमीन का क्या होगा, मनोज ने पूछना चाहा वहाँ एक बार जीवन ठीक ठाक धंक से चलने लगे फिर क्या माइने रखता है कि कहां कितनी जमीन है संतुष्ट जीवन हो, भविश्य तै हो, इतना काफी है यहां की जमीन की किसे फिक्र है फिर तुम क्यों हर साल मौइना करने आते हो अपनी जमीन का फिर मैं लोगों से मिलना आता हूँ, जमीन तो चाहें बेच दूँ, लगाओ तो लोगों से है पर माँ पिता जी नहीं जाएंगे यहां से, तुम्हे ही मौ है, सोच उन्हें कितना होगा बात करो उन से, समझाओ बुजाओ, मान जाएंगे लोग वहां भी हैं, कुछ दिन में मौ जाता रहेगा, फिर वही अपना सा महसूस होने लगेगा कहते हुए, वीर ने शराब का गिलास कटक लिया प्रगती का ही नाम जीवन है, मनुश्य आज में जीता है, बविश्य के फिक्र करता है यादें उसका खजाना है, हर एक के अपने भाब, जो चाहा जब खोल लिया अनुभव से व्यक्ति सीखता है, बविश्य उत्तमतर करता है मनुश्य यद्यपी अपने जीवन से संतुष्ट था, मगर वीर की बातें जेहन में घर कर गई थी उनमें सच्चाई भी थी, मगर उपर तो आदमी जितना चाहे उठ सकता है, एक समय बाद आसपास वाले भी दूर दिखने लगते हैं बड़ोतरी का आंत नहीं है, मगर जरूरत भी महसूस होती है, कहां लकीर कीचें कि यहां तक जीवन ले जाया जाए इसी असमंजस में मनोज ने फैसला किया, कि वह भिंड जाकर काम ढूंडेगा, एक बार परियापसन सादर निकटे हों, फिर परिवार को भी ले आएगा घरवालों को इत्तला कर मनोज भिंड के लिए रवाना हुआ वीर ने मनोज की काम ढूंडने में मदद की, वीर ठीक कहता था, आसपास कई लोग थे जिन्होंने जमीन पहले खरीदी थी और अब बेचकर धनी हो गए थे, मनोज धीरे धीरे धन जमा करने लगा हर कुछ रोज बाद वे भिगान हो आता, या ख़द द्वारा खोज कबर ले लेता कुछ सालों में मनोज अच्छी गासी जमीन का मालिक हो चुका था, इज़त पैसों की मोहताच थी, अब उसकी समाज में साख बनने लगी थी तमाम एशो आराम उसकी जिन्दगी का हिस्सा थे, उसने फैसला किया कि इस बार की फसल के बाद वह अपने परिवार को ले आएगा लालच बुरी बला है, सबने सुना है, तिस पर भी अनेक मानव इसका शिकार होते हैं सुखों में, आराम में, साख में नशा है, हमेशा ज़्यादा की काम न रहती है, सहज ही नहीं मिलता मगर सब कुछ, राप्ती के लिए त्याग जरूरी है समझदार व्यक्ति विवेक से फैसला करता है, कि किसके माइने ज़्यादा है मगर सफलता के नशे में चूर व्यक्ति त्याग को अंदिखा कर आगे बढ़ता जाता है मनोज को पता चला कि भिंड से कुछ सो मील दूर कबीलों की बसती है कबीला कम चर्चित था, उनके विचितर जीवन का एक मुख्य बिंदू था, उनकी प्रस्तावना कोई भी व्यक्ति दस हजार रुपए में एक दिन में जितनी जमीन वह चल सके उतनी खरीच सकता था बशर्तें सांज ढलने तक उसे प्रारम स्थल पर वापस पहुँचना होगा प्रस्ताव लुभावना था, मगर मनोज सावधान था उसने कबीलों की जमीन के वारे में जानकारी हासिल की आश्वस्त होकर कि तीन पहर में वो दस हजार से ज़्यादा कीमती जमीन चल लेगा और सांज ढलने से परियापत पहले वापस पहुँच जाएगा उसने प्रस्ताव स्विकारनी की सोची परिजनों को लाने का कार्य इसके पश्चाथ पुरा करने की ठानी दस हजार रुपे लेकर वह कबीले की और रवाना हुआ कबीला एक छोटे पहाड पर बसा था वहीं से उसे आरंब करना था मनोज ने फैसला कि वह अपनी आत्रा अगले दिन प्रारंब करेगा और कहा कि अंत में इसी स्थल पर वापस पहुँचना होगा पहाडी से नीचे उदरते ही उपजाओ जमीन थी कुछ दूर चलने के बाद उसने नाश्टा किया योजना नुसार उसे अभी काफी चलना था अदै उसने अपनी यात्रा जारी रखी कुछ घंटो बाद भूक लगी तो खाना खा लिया आराम करने का उसका जी हुआ पर तु सोचा कि खत्म करके ही आराम करेगा थकान में नीन लगते देर नहीं लगती इसी डर से उसने आत्रा जारी रखी उसकी नजरों से पहाड ओजल होने लगा था परचाई भी लंबी दिखाई पड़ रही थी उसने वापिस लोटने की सोची किन्तु याद आया कि बस थोड़ी ही दूर खनिज सम्रिद मिट्टी थी कार खानों में खनिज की मांग बढ़ती जाती थी ख़दानों से निकले खनिज बेच कर कमाने वाले कुबेर से धनी थे उसने निश्चे किया कि कुछ दूर ही चल कर वह वापिस लोट जाएगा बाकी की जमीन अन्ने साधनों से खरीद लेगा वह थोड़ी ही जमीन चल पाया था कि उसका वापिस लोट पाने का विश्वास डगमगाने लगा सारी लालसाइं छोड़ वह वह वापिस लोटने लगा यात्रा आरम करने से पहले उसके मन में अने को ख्याल थे उसका इवम उसके परिवार का जीवन अब खुशाली में कटेगा उसके बच्चों के भविश्य पर कोई आच ना आएगी मगर सावधानी बरतनी होगी लालस से बचना होगा अब उसे केवल निराशा और गुसा था लालसा में अपने लिए समस्याइं खड़ी कर ली थी अगर वह वापस नहीं पहुँच पाया तो दस हजार रुपे गवाँ देगा वापस वहीं आ खड़ा होगा इससे परीजित था उसने सारे नकारात्मक ख्यालों को दूर किया और लक्षबद आगे बढ़ने लगा नाश्ता खाने के बख से अब महजवजन थे जो उसे धीमा कर रहे थे उसने उने वहीं फैंक किया उसकी चाल में तेजी आ गई सूरज भी अपना नियम पूर्ण कर डूबने चला था यह देख मनोज ने दोड़ लगा दी पाड़ी अब दूर न थी मगर वक्त कभी किसी के लिए नहीं रुकता सूरज ढल गया फुर जोर कोशिश पश्चाद विफलता का दुख अफसाद में बदलने की ताकत रखता है फिर कहीं चमतकार वश कोई आश्वासंदे की लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई तो मनुश्य उसमें अपना सर्वस्व सौंप देता है पहाड़ी पर कभीले अभी भी चिला रहे थे प्रोटसाहन के नारे लग रहे थे मनुश को भनक हुई कि उचाई पर होने के कारण शायद उन्हें अभी भी सूर्य दिख रहा होगा मनुश बेसुद भागा नजरें टोपी पर टिकी थी सूरज पहाड़ी पर से देखने पर अभी पूरी तरह ढ़ला नहीं था मनुश ने चलांग लगा कर टोपी पर हाथ जमा दिये और जमीन पर चैतन्य रहित हाफने लगा कभीले वालों ने विजयगान शुरू कर दिये सरदार ने पानी मंगा और उसकी अतुलने उपलब्दी पर मनुश को बढ़ाई देने लगा मगर मनुश का शरी जरा भी नहिला वहमृत पड़ा था कभीले वालों ने जमीन खो दी और उसका शव वहीं दफना दिया केवल दो गज जमीन उसको बहुत रही कर दो सकते हैं